नेपोटिज्म की गुड़िया और ड्रग्स की पुड़िया लेने वाली sara ali khan को बहुत बड़ा झटका लगा है। दरअसल हीरोपंती का सीक्वेंस आने वाला था और हीरोपंती टू में sara ali khan जो है टाइगर श्रॉफ के साथ में दिखने वाली थी और खबर यह है कि sara ali khan को हीरोपंती टू से बाहर कर दिया गया है, बाहर निकाल दिया गया है। इसकी वजह यह बताई जा रही है क्योंकि अभी कुछ दिन पहले जो सुशांत सिंह राजपूत से जुड़ा जो मामला था, ड्रग्स का मामला, उसमें sara ali khan का भी नाम निकलकर सामने आया था और नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के दफ्तर में वो परेड करती हुई दिखाई दे रही थी। लगातार जो है उनसे पूछताछ की जा रही थी, जिसके चलते उनका नाम काफी ज्यादा खराब हुआ था। ऐसा सोचना है जो मूवीज मेकर हैं, जो मूवीज के डायरेक्टर हैं उनका, क्योंकि अभी हाल ही में एक पिक्चर आई थी sara ali khan की, कुली नंबर वन, वरुण धवन के साथ में उन्होंने काम किया था और वरुण धवन की वो मूवी का इतना ज्यादा खराब रिस्पॉन्स देखने को मिला, लोगों ने जो है डिसलाइक की भरमार कर दी, यानी कि पूरी तरीके से वो मूवी फेल हो गई। अब जो डायरेक्टर हैं मूवी के, जो मूवी मेकर्स हैं, उन्हें दरअसल ऐसा लग रहा है कि अगर sara ali khan को वो हीरोपंती टू में भी लेकर आते हैं तो जाहिर सी बात है इसका असर उस पर भी पड़ सकता है। यानी कि जो मूवी मेकर हैं वो पूरी तरीके से मन बना चुके हैं कि जितने भी एक्टर एक्ट्रेसेस के नाम ड्रग्स मामले में निकलकर सामने आए हैं, एनसीबी ने जो है उन्हें पूछताछ के लिए बुलाया है, व्हाट्सएप चैट में उनके नाम निकलकर सामने आए हैं, उन लोगों को फिलहाल काम न दिया जाए। अगर उन्हें मूवी में लिया जाता है तो सुशांत सिंह राजपूत के फैंस तो बुरी तरीके से नाराज बैठे ही हैं। इसके अलावा जो दूसरे और तमाम लोग हैं जो भले ही सुशांत सिंह राजपूत के फैंस नहीं, लेकिन वो कहीं ना कहीं ड्रग्स का जो मुंबई में कारोबार चल रहा था, जो ड्रग्स की स्मगलिंग चल रही है, वो उसके खिलाफ हैं। ऐसे लोग भी सीधे तौर पर जो है ऐसे एक्टर और एक्ट्रेसेस को बायकॉट करना चाहते हैं, उनकी मूवीज को नहीं देखना चाहते हैं और इस चीज को भांप चुके हैं मूवीज के डायरेक्टर और जो मूवी मेकर हैं। इसलिए sara ali khan को हीरोपंती टू से बाहर निकालकर फेंक दिया गया है और खबर अब यह है कि उनकी जगह पर तारा सुतारिया को इसमें जगह दी जा रही है। अब यह देखने वाली बात होगी कि जो सुशांत सिंह राजपूत के फैंस हैं और भी तमाम लोग जो फिलहाल बॉलीवुड इंडस्ट्री से बहुत ही ज्यादा खफा बैठे हैं, क्या वो जो हीरोपंती टू आने वाली है उसके उसे लेकर क्या रिस्पॉन्स देते हैं, क्या उसके ट्रेलर को भी भरमार जो है डिसलाइक की भरमार मिलेगी, ये सारी चीजें जो है आगे आने वाले वक्त में ही पता चल पाएंगी। लेकिन जिनका नाम ड्रग्स की पुड़िया में निकलकर सामने आ रहा था, जो कि आईफा अवार्ड एक तरीके से एनसीबी के दफ्तर में चल रहा था, बॉलीवुड इंडस्ट्री के जो बड़े-बड़े स्टार्स थे वो वहां पर पहुंच रहे थे पूछताछ के लिए। इसकी वजह से sara ali khan के हाथ से एक ये मूवी निकल चुकी है। उन्हें धक्के में मारकर उन्हें सीधे तौर पर इस मूवी से बाहर कर दिया गया है। यानी कि ये एक बहुत बड़ा झटका देखा जा सकता है, क्योंकि sara ali khan का करियर जो है अभी शुरू ही हुआ है, ज़्यादा उनकी मूवीज़ नहीं आई हैं और ऐसे में अगर उनके साथ में ऐसा व्यवहार होता है बॉलीवुड इंडस्ट्री में, और वो भी तब जब वो एक नेपोटिज्म का हिस्सा हैं, उनके जो पिताजी हैं और उनके जो परिवार के लोग हैं वो तमाम लोग बॉलीवुड इंडस्ट्री में तमाम बड़ी-बड़ी मूवीज़ कर चुके हैं। ऐसे में अगर उन्हें मूवी से बाहर निकाल दिया जाता है सिर्फ इसलिए कि उनका ड्रग्स एंगल में जो है नाम निकलकर सामने आया था, ताकि जो मूवीज़ के डायरेक्टर और मेकर हैं उन्हें घाटा ना हो, इसलिए बाहर निकाल दिया जाता है, तो ये एक sara ali khan के लिए बहुत बड़ा झटका है। आप लोग जो टाइगर श्रॉफ की मूवी आने वाली है हीरोपंती 2, और उसमें से sara ali khan को बाहर निकालना, तारा सुतारिया को जो है उनकी जगह पर रिप्लेस कर देना, इसे लेकर क्या सोचते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साइड में बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।